हम्म तो बताओ साक्षी तुमने अभी तक कौन कौन सी संधियाँ पढ़ी हैं? कितने प्रकार की होती है संधियाँ?
तीन प्रकार की होती हैं स्वर व्यंजन और विसर्ग।
हम्म हम्म तो अभी तक तुमने क्या क्या सीखा आदित्य?
स्वर संधि और व्यंजन।
बिल्कुल ठीक। और आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं?
विसर्ग संधि।
विसर्ग।
लेकिन अब पहले ये बताओ कि विसर्ग क्या होता है, जानते हो कोई?
हाँ जब स्वर के बाद अह आए और जो दो बिंदियाँ होती हैं उसे कहते हैं।
हम्म बिल्कुल कहते हैं ना आ से आहा।
विसर्ग। हाँ।
विसर्ग क्या होता है? आ से आहा, जो आहा में जो दो बिंदियाँ लगती हैं उसको हम कहते हैं विसर्ग।
आ से आहा।
विसर्ग।
विसर्ग।
ठीक है, तो आहा जो होता है, आहा का जो दो बिंदी होती है उसको हम कहते हैं विसर्ग।
विसर्ग।
ठीक है, तो यानी उसको पहचानेंगे हम कैसे, जहां पर चिन्ह लगेगा यानी दो बिंदी लगेंगी वो विसर्ग कहलाता है।
हर
और विसर्ग संधि के बारे में आज पढ़ेंगे ना हम लोग?
हाँ दीदी।
हाँ जी।
अच्छा, तो सबसे पहले तो आपने पहचान लिया कि विसर्ग किसे कहते हैं, यानी कैसे आप पहचानेंगे विसर्ग को। तो जब विसर्ग के बाद यानी उन दो बिंदियों वाले निशान के बाद कोई भी स्वर या व्यंजन आता है, कैसे? विसर्ग के बाद कोई स्वर या व्यंजन आता है तो विसर्ग में होने वाले परिवर्तन को विसर्ग संधि कहते हैं।
विसर्ग।
जैसे ये उदाहरण देखो, निह यानी ना में छोटी, ठीक है, नी है और उसमें क्या लगा हुआ है?
दो बिंदी।
विसर्ग, तो उसका उच्चारण कैसा हो रहा है? निह, निह, क्या हो रहा है?
नहीं। नि। नि।
निह, यानी विसर्ग का उच्चारण क्या होता है? ह, निह, धन फल।
नि।
तो ये विसर्ग के स्थान पर परिवर्तन होके श हो गया और बन गई निष्फल।
निष्फल।
ठीक है, तो ये जो परिवर्तन होता है यानी विसर्ग में जो परिवर्तन होता है और उससे जो परिवर्तन होकर जो परिणाम निकलते हैं उसको हम विसर्ग संधि कहते हैं। ठीक है, अब इसके भी कई प्रकार होते होते हैं, यानी ये परिवर्तन कई प्रकार से हो सकते हैं। जैसे अगर विसर्ग से पहले अ हो यानी ह्रस्व आ हो और बाद में किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा या पांचवा वर्ण हो या य, र, ल, व या हा हो तो विसर्ग यानी विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है?
ओ
ओ हो जाता है।
ओ हो जाता है।
विसर्ग किसमें बदल जाता है? ओ में बदल जाता है।
ओ में बदल जाता है।
अब इसको फिर से साक्षी पढ़ो तो क्या होता है?
विसर्ग से पहले यदि अ हो और बाद में किसी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य, र, ल, व, ह हो तो विसर्ग ओ में बदल जाता है।
हम्म। हम्म। इसका मतलब क्या हुआ कि यानी जो दो हमने बताया ना संधि में दो शब्द होते हैं, पहले शब्द में कोई भी स्वर हो, कौन सा स्वर हो?
अ
आ, आ स्वर हो और आ स्वर के बाद विसर्ग लगा हुआ हो और बाद वाले शब्द के आरंभ में क्या हो, किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो या ग्यारह लावा हा हो तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता
विसर्ग ओ हो जाता
ओ हो जाता
है।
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 चलो अब इसको कुछ उदाहरणों द्वारा देख लेते हैं, समझ लेते हैं।
जैसे ये है अधा धन धन गति, ठीक है?
गति।
तो अधा, ये धा में कौन सा स्वर है?
अ।
आ।
आ आ स्वर है ना? यानी विसर्ग से पहले आ हो गया, फिर विसर्ग के बाद गा किस वर्ग का वर्ण है?
कवर्ग।
का वर्ग का तीसरा
कग।
कौन सा वर्ण है?
तीसरा।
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 तो का वर्ण का तीसरा वर्ण हो गया है और विसर्ग के बाद और इससे पहले छोटा आ यानी रस्व आ भी आया है, इसलिए विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाता है और शब्द बन जाता है
ओ हो जाएगा।
अधोगति।
अधोगति।
अधोगति, ठीक है? अधा धन गति की जगह हो गया अधोगति।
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 समझ में आ गया? अब इसी तरह ये उदाहरण देखिए, तमह धन गुण।
गुण।
अब माँ में कौन सा स्वर है?
अ।
अ।
यानी आ स्वर के बाद विसर्ग आ गया। उसके बाद ये गा किस वर्ग का है?
कवर्ग।
का वर्ग का तीसरा।
का वर्ग का तीसरा वर्ण है। तो यहाँ पर भी विसर्ग के बाद चूँकि तीसरा वर्ण है किसी भी वर्ग का और पहले ह्रस्व आ है स्वर में तो विसर्ग के स्थान पर ओ हो गया और शब्द बन गया
तमोगुण।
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 तमोगुण। आया समझ में ना?
हाँ
जी।
आप चलो तुम बताओ सौम्या, ये क्या लिखा है?
मना।
धन।
विनोद।
अब मना में ना में कौन सा स्वर है?
अ।
आ। और ये विनोद में ये कोई भी स्वर आ गया, यानी कि या र ला वा बोला था ना, य र ला वा या हा हो, तो यहाँ पे कौन सी चीज है?
य र ल व। ह।
व।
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 तो इसलिए ये विसर्ग किसमें बदल गया है?
ओ।
मनोवि
और शब्द बन गया
मनोविनोद।
मनोविनोद।
मनो विनोद।
विनोद।
आ गया समझ में? आदित्य आप ये बताइए क्या लिखा है?
यशा।
यशः धन दा।
दा।
यशः में क्या है?
आ।
आ स्वर है, अंत में आ स्वर है विसर्ग से पहले। और इधर क्या है?
दा।
दा। दा क्या है? किस वर्ग का शब्द है? अक्षर है?
ता वर्ग का
ता वर्ग का कौन सा वर्ण हुआ?
तीसरा।
चौथा।
तीसरा।
तीसरा।
ता था दा, है ना?
तीसरा।
तीसरा।
ता था दा होता है ना, तो ता वर्ग का तीसरा अक्षर है, इसलिए यहाँ पर विसर्ग ओ में बदल जाएगा और बन जाएगा शब्द
यशोदा।
यशोदा।
यशोदा। आगे समझ में?
हाँ
जी दीदी।
तो कहाँ पर ओ होता है?
जब
यहाँ
जब
किसी
जब पहले
विसर्ग से पहले अ
पहले आ
आ हो
हो और
एक आदमी बताएगा, पहले कौन बताएगा?
जब जब विसर्ग के पहले आ हो और उसके बाद आ किसी वर्ण किसी वर्ग का किसी भी वर्ग का पहला दूसरा
हम्म, किसी भी वर्ग का पहला नहीं,
तीसरा चौथा
तीसरा चौथा
तीसरा चौथा पांचवा।
पांचवा या फिर य र ल व ह हो तो वो ओ में बदल जाता है।
बिल्कुल सही स्वामी, यानी बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया। पहला दूसरा छोड़ के तीसरा चौथा या पांचवा वर्ण होता है तो विसर्ग के स्थान पर ओ
तीसरा चौथा पांचवा
ओ हो जाता है।
ओ हो जाता है।
हो जाता है। अच्छा, अब दूसरा इसका नियम होता है विसर्ग के स्थान पर रा।
रा।
र।
ये कब होता है?
विसर्ग से पहले यदि अ या आ हो तो और उसके पहले अ या आ के अलावा कोई भिन्न स्वर हो, यानी पहले वाले में हमने क्या देखा, आ होना चाहिए, और जब रा होना है तो इसमें हम क्या है कि आ या आ के अतिरिक्त कोई भी और स्वर हो, यानी ई उ, ठीक है, ए ए ओ औ, कोई भी स्वर हो, और बाद में कोई स्वर या किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा अक्षर य या रा ला व हा हो तो विसर्ग के स्थान पर रा हो जाता है।
अ होना चाहिए। र हो जाता है।
फिर से एक बार इस नियम को देख लो। विसर्ग से पहले अगर रा आ रहा है, रा हलंत है, तो क्या आ आ के अतिरिक्त कोई भी स्वर होना चाहिए।
कोई भी स्वर।
विसर्ग से पहले क्या हो, अ या आ के अतिरिक्त कोई भी स्वर हो, और विसर्ग के बाद क्या हो, कोई भी स्वर या तीसरा, चौथा,
कोई भी स्वर हो। तीसरा चौथा
चौथा पांचवा या
पांचवा अक्षर किसी भी वर्ग का, या या रा ला व हा, इन अक्षरों में से कुछ भी हो तो विसर्ग के स्थान पर
या य र ल व ह।
रा
रा हो जाता है।
र हो जाता है।
आगे समझ में?
जी।
चलो अब इसको भी कुछ उदाहरणों द्वारा एकदम अच्छे से समझ लेते हैं स्पष्ट तौर पे। जैसे ये देखो, निह धन आशा, हम्म, ये इसमें क्या हुआ, ना में कौन सा स्वर है, ई, ठीक है, और विसर्ग से पहले कौन सा स्वर आ गया, इसका मतलब ई,
आशा। ई। ई ई।
आ गया।
ठीक है, यानी आ नहीं है, कोई और स्वर है, ई स्वर है, और विसर्ग के बाद क्या है,
आ।
आ।
आ, ये भी एक स्वर है, है ना, तो ये विसर्ग किसमें बदल गया, रा
र में बदल गया।
र।
में, रा हलंत में, ठीक है, तो नी रा हलंत हो गया, और जब रा हलंत में बड़ा जुड़ गया यानी कि दीर्घा जुड़ गया तो रा की मात्रा लग गई, आ की मात्रा लग गई रा में, ठीक है, शब्द बन गया
निराशा।
निराशा।
निराशा। कैसे बन गया, यहाँ पे ये बदल के रा हलंत हुआ, इसमें दीर्घ आ की मात्रा जुड़ी तो निराशा, निराशा बन गया, ठीक है ना।
शा।
अब ये वाला उदाहरण देखिए, कौन बताएगा, साक्षी बताइए क्या लिखा है ये।
निः धन धन।
हम्म हम्म ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ना में कौन सा स्वर है, हम्म, और विसर्ग के बाद क्या है, धा किस वर्ग का है सौम्या बताइए, कौन से
ई। ध। तावर
त
वर्ग का कौन
ता।
त
सा अक्षर है,
चौथा।
चौथा।
ठीक है, ता वर्ग का चौथा अक्षर है, ता था दा
चौथा। ध।
ध।
ध, ठीक है। तो यानी अभी हमने नियम में पढ़ा था ना कि चौथा अक्षर हो अगर किसी भी वर्ग का तो विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है, रा,
र।
र।
रा हलंत होता है। तो निहि धन धन, और यहाँ पे रा हलंत है और इधर कोई स्वर तो है नहीं, जैसे ऊपर वाले उदाहरण में हमने देखा स्वर है तो उसमें स्वर जुड़ गया तो रा पूर्ण हो गया, लेकिन चूंकि यहाँ पे कोई भी स्वर नहीं है इसलिए रा हलंत ही जुड़ेगा।
स्वर नहीं है।
अब रा हलंत के बाद कोई पूर्ण व्यंजन है तो वो रा हलंत उसके ऊपर लग गया, कहाँ लग गया, उसके ऊपर,
ऊपर।
ऊपर लग गया।
और बन गया अक्षर शब्द निर्धन बन गया। ठीक है? तो निह धन धन तो यहाँ पे विसर्ग के स्थान पर रा हलंत हो गया और शब्द बन गया निर्धन।
निर्धन।
आ गया समझ में?
जी दीदी।
अच्छा स्वामी आप, आप हमें ये वाला उदाहरण बताइए।
आशी धनवाद।
हम्म। ठीक है। आशी धन वाद। अब शा ये विसर्ग से पहले कौन सा स्वर है?
बड़ी
ई दीर्घ ई है और बाद में इधर वाह।
व।
और हमने नियम में क्या पढ़ा था?
या
या रा ला वा या हा हो तो विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है?
य।
रा हलंत।
हलंत हो जाता
रा हलंत हो जाता है ना? तो आशी की और विसर्ग की जगह रा हलंत हो गया धनवाद। और ये रा फिर ऊपर जुड़ गया। क्यों ऊपर जुड़ गया? क्योंकि ये रा हलंत है।
क्योंकि वह पूर्ण है।
और जब रा हलंत होता है और आगे कोई पूर्ण क्या होता है?
पूर्ण व्यंजन होता है।
व्यंजन वर्ण होता है तो ये रा हलंत आगे वाले व्यंजन के ऊपर लगता है।
ऊपर लग जाता है।
तो अक्षर बन जाता है शब्द बन जाता है आशीर्वाद।
आशीर्वाद।
अब हमें साक्षी बताएगी। ये क्या लिखा है?
दुह धन जन।
हम्म। जन। अब यहाँ पे क्या देखा हमने?
उ उ।
दा में यानी विसर्ग से पहले कौन सा स्वर आया?
उ उ।
ओ
उ का। और विसर्ग के बाद क्या है?
ज।
ज।
अब जा किस वर्ग का अक्षर है?
वर्ग।
चा वर्ग का कौन सा?
तीसरा।
तीसरा।
चा छा चा।
तीसरा।
यानी चा वर्ग का तीसरा अक्षर हो गया।
तीसरा।
इसलिए ये हो गया दुह धन जन। यानी यहाँ पे भी ये रा हलंत में बदल जाएगा और ये बन जाएगा शब्द ठीक है?
दुर्जन।
और इसमें भी रा ऊपर लगेगा क्योंकि रा हलंत है और उसके आगे पूर्ण
ज पूर्ण
है।
व्यंजन स्वर है व्यंजन वर्ण है इसलिए ये दुर्जन बन जाएगा। तो आज आपने क्या क्या सीखे? विसर्ग सन्धि के दो नियम सीखे हैं।
विसर्ग दो नियम।
एक होता है विसर्ग के स्थान पर और दूसरा
ओ।
रा।
रा।
तो अब आप लोग विसर्ग संधि की इन दो नियमों से परिचित हो गए हैं।
जी दीदी।
और भी इसके नियम हैं जो हम लोग बाद में जानेंगे।